सो गाइस, जैसा कि आप सभी को पता है इंडिया के अंदर फाइव जी बहुत जल्द आने वाला है। तो गाइस अगर आप इस टाइम पे एक फाइव जी स्मार्टफोन लेना चाहते हैं तो आपको कुछ बातें ध्यान में रखने वाली हैं, जैसे कि आपको उस स्मार्टफोन के अंदर कितने फाइव जी बैंड देखने को मिलते हैं, क्योंकि बहुत से स्मार्टफोन के अंदर आपको दो फाइव जी के बैंड देखने को मिलते हैं, तो यहाँ पर आपको काफ़ी दिक्कत आने वाली है। तो इसके लिए हमने इस वीडियो के अंदर बेस्ट फाइव जी स्मार्टफोन को ऐड करा है। तो वहाँ पर आपको बारह से तेरह फाइव जी बैंड देखने को मिल जाते हैं। एंड इसके अलावा यहाँ पर आपको एक बेस्ट कैमरा सेटअप मिल जाता है, जिसमें आप फोर के तक वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। एंड सुपर एमोलेड डिस्प्ले मिल जाती है वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ के स्मूथ डिस्प्ले के साथ, एंड लंबी बैटरी मिलती है। एंड इसके अलावा एक गेमिंग चिपसेट मिल जाता है जिसमें आप काफ़ी अच्छी गेमिंग कर सकते हैं। सो गाइस अगर आप जानना चाहते हैं कौन कौन से बेस्ट स्मार्टफोन है तो वीडियो को बिना स्किप के एंड तक जरूर देखना। एंड मैं लास्ट में बताऊंगा कि किसी यूजर को कौन सा स्मार्टफोन बाय करना चाहिए। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो गाइस यहाँ पर आपका जो पांचवें नंबर का स्मार्टफोन है वो है Realme nine आई। काफ़ी डिसेंट स्मार्टफोन है, अभी रिसेंट ही लॉन्च हुआ है, काफ़ी अच्छी डिज़ाइन मिल जाती है। तो बैक में प्लास्टिक बॉडी मिल जाती है। एंड ये स्मार्टफोन एंड्रॉइड we twelve पर रन करता है, जो कि काफ़ी अच्छी बात हो जाती है। एंड यहाँ पर आपको eight point one M M की थिकनेस है, यानी काफ़ी ज़्यादा स्लिम स्मार्टफोन है। तो भाई इसकी सिक्योरिटी के बारे में बात करते हैं तो यहाँ पर आपको साइड माउंट फिंगरप्रिंट है, फेस अनलॉक का सपोर्ट मिल जाता है, जो कि इंस्टेंट वर्क करता है। तो अब इसकी फीचर्स के बारे में बात करते हैं। इस स्मार्टफोन के अंदर आपको ऐसा क्या फीचर मिलता है जो कि इस लिस्ट के अंदर ऐड करा है। तो भाई यहाँ पे आपको मिलता है डायमेंसिटी एट हंड्रेड टेन वाला प्रोसेसर मिल जाता है, जो कि एक फाइव जी कनेक्टिविटी के साथ आता है। तो भाई यहाँ पे आपको सात बैंड मिल जाते हैं जो कि फाइव जी के। तो भाई मैंने एक वीडियो में टाइटल में कहा था कि यहाँ पे आपको तेरह बैंड मिलेंगे, बट वो आपको अगले स्मार्टफोन के अंदर मिलने वाले हैं। तो आप इस स्मार्टफोन को भी चेकआउट कर सकते हैं। अगर ये स्मार्टफोन आपको पसंद आए तो चेकआउट करना, अन्यथा आप इस स्मार्टफोन को स्किप कर देना। तो भाई यहाँ पे आपको मिलती है पाँच हज़ार एम एच की बैटरी, जिसके साथ आपको मिलता है अठारह वोल्ट की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट। एंड इसके अलावा इसकी डिस्प्ले के बारे में बात करते हैं तो सिक्स पॉइंट सिक्स इंचेस की full H D plus display मिल जाती है, जो कि एक I P L C D panel है, जिसके साथ आपको मिलता है नाइन्टी हर्ट्ज़ का स्मूथ डिस्प्ले है, जो कि एक पंच होल कटआउट के साथ मिलता है। तो डिस्प्ले की क्वालिटी ओके है। एंड इसके अलावा इसकी कैमरा सेटअप के बारे में बात करते हैं तो भाई यहाँ पे आपको बैक में मिलता है ट्रिपल कैमरे का सेटअप, जिसमें मेन कैमरा पचास मेगापिक्सल का है एंड एट मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड। तो एट मेगापिक्सल की सेल्फी मिल जाती है। तो इसके बैक कैमरे से आप टेन एटी में वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। तो कैमरा यहाँ पर आपको ओके मिलता है। एंड भाई इसके अदर फीचर्स के बारे में बात करते हैं तो वहाँ पे आपको मिल जाता है ट्रिपल कार्ड स्लॉट, यानी दो सिम लगा सकते हैं और एक अलग से एस डी कार्ड लगा सकते हैं। एंड यहाँ पे आपको three point five M headphone jack मिल जाता है, जो कि काफ़ी अच्छी बात हो जाती है। एन एफ सी का सपोर्ट मिलता है। तो इसकी रैम और स्टोरेज के बारे में बात करते हैं तो यहाँ पे four G B RAM sixty four G B का स्टोरेज है, जिसकी प्राइस आपको मिल जाती है पंद्रह हज़ार रुपये के अंदर। तो आप इस स्मार्टफोन को चेकआउट कर सकते हैं। तो अगर आपको चाहिए रियलमी की तरफ से एक अच्छी डिज़ाइन हो, अच्छा कैमरा सेटअप हो, तो अच्छा प्रोसेसर हो, गेमिंग वगैरह यहाँ पे आप काफ़ी अच्छी कर सकते हैं, तो आप इस स्मार्टफोन को चेकआउट कर सकते हैं। तो four G B RAM sixty four G B का स्टोरेज है, जिसकी प्राइस आपको पंद्रह हज़ार रुपये मिलती है। तो आप इस स्मार्टफोन को चेकआउट कर सकते हैं। सो गाइस अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना एंड वीडियो में थोड़ा आगे बढ़ते हैं। तो गाइस यहाँ पर आपको बैकग्राउंड में नॉइस देखने को मिलेगी, क्योंकि अभी बारिश चालू हो चुकी है, तो इसको इग्नोर कर देना।
तो वीडियो में आगे बढ़ते हैं। सो गाइस, यहाँ पे आपका जो तीसरे नंबर का स्मार्टफोन है वो है मोटो जी सेवेंटी वन। काफ़ी डिसेंट स्मार्टफोन है। तो भाई डिज़ाइन वगैरह काफ़ी डिसेंट है। तो गाइस इस स्मार्टफोन को बाई करने का रीज़न भी है, अगर आपको चाहिए क्लीन एंड्रॉयड एक्सपीरियंस यानी एक क्लीन you आई चाहिए तो आप इस स्मार्टफोन को चेकआउट कर सकते हैं। एंड यहाँ पे आपको एमोलेड डिस्प्ले मिल जाती है। तो अब इसके फीचर्स के बारे में बात करते हैं तो यहाँ पर आपको बैक में प्लास्टिक बॉडी मिलती है एंड ये स्मार्टफोन एंड्रॉयड we eleven पर रन करता है। एंड भाई यहाँ पर आपको eight point four nine M M की थिकनेस है, थोड़ा हैवी सा स्मार्टफोन लगेगा बट यहाँ पर काफ़ी हल्का स्मार्टफोन है। अब इसकी डिस्प्ले के बारे में बात करते हैं तो सिक्स पॉइंट फोर इंचेस की फुल एच डी प्लस display मिल जाती है जो कि एक एमोलेड डिस्प्ले है, जिसके साथ आपको मिलता है सिक्सटी हर्ट्ज़ का स्मूथ डिस्प्ले है, पंच होल कटआउट के साथ मिलती है। तो डिस्प्ले की क्वालिटी डिसेंट है। एंड इसके अलावा पाँच हज़ार एम एच की बैटरी है जिसके साथ आपको मिलता है थर्टी थ्री वोल्ट की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट, जो कि काफ़ी अच्छी बात हो जाती है। एंड इसके अलावा इसके कैमरा सेटअप के बारे में बात करते हैं तो इसमें आपको बैक में ट्रिपल कैमरे का सेटअप है जिसमें मेन कैमरा फिफ्टी मेगापिक्सल का है एंड एट मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड, टू मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर एंड इसके फ्रंट में आपको सिक्सटीन मेगापिक्सल की सेल्फी मिल जाती है। तो भाई इसके बैक कैमरे से आप टेन एटी में वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। इसके प्रोसेसर के बारे में बात करते हैं तो भाई यहाँ पे आपको स्नैपड्रैगन का सिक्स नाइन्टी फाइव वाला प्रोसेसर मिल जाता है जो कि एक फाइव जी कनेक्टिविटी के साथ आता है। तो भाई यहाँ पे आपको तेरह बैंड मिल जाते हैं जो कि फाइव जी के। तो ये स्मार्टफोन आपके लिए फीचर रेडी स्मार्टफोन है। एंड इसके अलावा इसके अदर फीचर्स के बारे में बात करते हैं। एंड भाई यहाँ पे आपको हाइब्रिड सिम स्लॉट मिलता है, यानी यहाँ पे आप एक सिम लगा सकते हैं और एक अलग से एस डी कार्ड लगा सकते हैं। अब इसकी सिक्योरिटी के बारे में बात करते हैं तो यहाँ पर आपको मिल जाता है रियर फिंगरप्रिंट है, फेस अनलॉक का सपोर्ट मिलता है जो कि इंस्टेंट वर्क करता है। अब इसकी रैम और स्टोरेज के बारे में बात करते हैं तो six G B RAM one twenty eight G B का स्टोरेज है जिसकी प्राइस आपको मिलती है सोलह हज़ार रुपये के अंदर। तो भाई बैंक वगैरह ऑफर लगा करके ये स्मार्टफोन आपको पंद्रह हज़ार रुपये के अंदर मिल जाएगा। अगर आपको डेबिट कार्ड वगैरह या फिर क्रेडिट कार्ड की जुगाड़ करनी पड़ेगी तो वो आप देख सकते हैं। तो पंद्रह से सोलह हज़ार रुपये के अंदर आपको ये मिल जाता है। अगर आपको क्लीन you आई चाहिए तो आप इस स्मार्टफोन को चेकआउट कर सकते हैं। सो गाइस वीडियो में थोड़ा आगे बढ़ते हैं और आपके अगले स्मार्टफोन की तरफ बढ़ते हैं। तो गाइस जो आपका जो सेकंड नंबर का स्मार्टफोन है वो है Poco M four Pro five G smartphone है जो कि काफ़ी डिसेंट स्मार्टफोन है। डिज़ाइन वगैरह पर्सनली इस स्मार्टफोन की मुझे काफ़ी डिसेंट लगी क्योंकि यहाँ पर आपको बैक में ग्लास बॉडी मिल जाती है जो कि काफ़ी अच्छी बात हो जाती है। तो भाई इसके अदर फीचर्स के बारे में बात करते हैं तो ये स्मार्टफोन एंड्रॉइड we eleven पर रन करता है एंड यहाँ पे आपको eight point eight M M की थिकनेस है, थोड़ा हैवी सा लगेगा। एंड यहाँ पे इसके अदर फीचर्स के बारे में बात करते हैं तो भाई यहाँ पे आपको डायमेंसिटी एट हंड्रेड टेन वाला प्रोसेसर मिल जाता है जो कि एक फाइव जी कनेक्टिविटी के साथ आता है। तो भाई यहाँ पे आपको ट्वेल्व बैंड्स देखने को मिल जाते हैं जो कि काफ़ी अच्छी बात हो जाती है। एंड इसके अंततः स्कोर के बारे में बात करते हैं तो यहाँ पर आपको साढ़े तीन लाख के अराउंड अंततः स्कोर देखने को मिल जाता है। तो गेमिंग वगैरह काफ़ी डिसेंट कर सकते हैं। एंड भाई इसके अलावा इसकी डिस्प्ले के बारे में बात करते हैं तो सिक्स पॉइंट सिक्स इंचेस की फुल एच डी प्लस display मिल जाती है जो कि एक I P L C D panel है।
जिसके साथ आपको मिलता है नाइन्टी हर्ट्ज का स्मूथ डिस्प्ले। एंड भाई इसकी प्रोटेक्शन के लिए आपको कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास थ्री की प्रोटेक्शन मिलती है, जो कि काफ़ी अच्छी बात हो जाती है। तो डिस्प्ले की क्वालिटी डिसेंट है एंड पाँच हज़ार एम एच की बैटरी है, जिसके साथ आपको मिलता है थर्टी थ्री वोल्ट की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट। तो भाई इसके कैमरे के बारे में बात करते हैं तो यहाँ पर आपको बैक में डुअल कैमरे का सेटअप है, जिसमें मेन कैमरा फिफ्टी मेगापिक्सल का है एंड एट मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंड इसके फ्रंट में आपको सिक्सटीन मेगापिक्सल की सेल्फी मिल जाती है। तो इसके बैक कैमरे से आप टेन एटी में ही वीडियो रिकॉर्ड कर पाएंगे। तो भाई इसके जो कैमरा डिसेंट है, परफॉर्म काफ़ी अच्छा कर जाता है। तो इसकी कैमरे क्वालिटी यहाँ पर आपको एवरेज मिल जाती है। तो भाई इसके अदर फीचर्स के बारे में बात करते हैं तो यहाँ पर आपको साइड माउंट फिंगरप्रिंट है, फेस अनलॉक का सपोर्ट मिल जाता है, जो कि इंस्टेंट वर्क करता है, तो काफ़ी अच्छी बात हो जाती है। हाइब्रिड सिम स्लॉट मिलता है, यानी एक सिम लगा सकते हैं और एक अलग से एस डी का लगा सकते हैं। अब इसकी रैम और स्टोरेज के बारे में बात करते हैं तो four G B RAM sixty four G B का स्टोरेज है, जिसकी प्राइस आपको मिल जाती है पंद्रह हज़ार रुपये के अंदर। तो अगर आपको चाहिए एक पोको की तरफ से काफ़ी डिसेंट सा स्मार्टफोन तो आप इस स्मार्टफोन को चेकआउट कर सकते हैं। सो गाइस यहाँ पे आपका जो पहले नंबर का स्मार्टफोन है वो है Samsung Galaxy F twenty three five G smartphone है। तो पर्सनली ये काफ़ी डिसेंट स्मार्टफोन लगा मुझे। तो भाई इसके फीचर्स के बारे में बात करते हैं तो बैक में पॉलीकार्बोनेट बॉडी देखने को मिल जाती है, काफ़ी अच्छी डिज़ाइन मिलती है एंड ये स्मार्टफोन एंड्रॉइड we twelve पर रन करता है, जो कि काफ़ी अच्छी बात हो जाती है। एंड यहाँ पर आपको eight point four M M की थिकनेस है, वन नाइन्टी एट ग्राम का ये स्मार्टफोन है, तो काफ़ी हल्का स्मार्टफोन है। एंड यहाँ पे सिक्योरिटी के बारे में बात करते हैं तो साइड माउंट फिंगरप्रिंट है, फेस अनलॉक का सपोर्ट मिल जाता है, जो कि इंस्टेंट वर्क करता है। एंड इसके अलावा इसके अदर फीचर्स के बारे में बात करते हैं तो भाई सिक्स पॉइंट सिक्स इंचेस की full H D plus display मिल जाती है, जो कि एक टी एफ टी डिस्प्ले है, तो डिस्प्ले की क्वालिटी अच्छी है एंड जो कि वन ट्वेंटी हर्ट्ज की स्मूथ डिस्प्ले के साथ आती है। एंड इसके अलावा कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास फाइव की प्रोटेक्शन मिलती है, तो डिस्प्ले की क्वालिटी नो डाउट काफ़ी डिसेंट है, जो कि एक वाटर ड्रॉप नॉच के साथ मिलती है। एंड इसके अलावा यहाँ पर आपको पाँच हज़ार एम एच की बैटरी है, जिसके साथ आपको पच्चीस वोल्ट की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट मिल जाता है। एंड इसके अलावा इसकी परफॉर्मेंस के बारे में बात करते हैं तो यहाँ पे आपको मिलता है स्नैपड्रैगन का सेवन फिफ्टी जी वाला प्रोसेसर मिल जाता है, जो कि एक एट एन एम वाला प्रोसेसर है। तो भाई यहाँ पे आपको तेरह फाइव जी के बैंड मिल जाते हैं, जो कि काफ़ी अच्छी बात हो जाती है। तो भाई गेमिंग वगैरह नो डाउट काफ़ी डिसेंट कर सकते हैं इस स्मार्टफोन के अंदर। आपको यहाँ पर कूलिंग सिस्टम भी देखने को मिल जाता है। तो इसके कैमरे के बारे में बात करते हैं तो बैक में ट्रिपल कैमरे का सेटअप है, जिसमें मेन कैमरा फिफ्टी मेगापिक्सल का है, एट मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंड इसके फ्रंट में आपको मिल जाती है एट मेगापिक्सल की सेल्फी। तो भाई इसके बैक कैमरे से आप फोर के तक वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं थर्टी एफ पी एस पे, जो कि काफ़ी डिसेंट बात हो जाती है। तो कैमरा क्वालिटी मुझे इस स्मार्टफोन की डिसेंट लगी। एंड यहाँ पे आपको ट्रिपल कार्ड स्लॉट मिलता है, यानी दो सिम लगा सकते हैं और अलग से एस डी कार्ड लगा सकते हैं। तो अब इसकी रैम और स्टोरेज के बारे में बात करते हैं तो भाई यहाँ पे six G B RAM one twenty eight G B का स्टोरेज है, जिसकी प्राइस आपको मिलती है सोलह हज़ार रुपये। तो भाई अगर आप एक हज़ार रुपये बजट अपना बढ़ा सकते हैं तो ये डिसेंट फीचर यहाँ पर आपको मिल जाते हैं। वैसे कहते हैं कि जनरली सैमसंग के स्मार्टफोन में गेमिंग वगैरह नहीं कर सकते, बट इस स्मार्टफोन के अंदर आप काफ़ी अच्छी गेमिंग कर सकते हैं। अच्छा कैमरा सेटअप मिल जाता है, वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ का स्मूथ डिस्प्ले है, तो भाई काफ़ी डिसेंट स्मार्टफोन लगा।
और कार्ड वगैरह लगा करके ये स्मार्टफोन आपको पंद्रह हज़ार रुपये के अंदर मिल जाएगा। वैसे आप इस स्मार्टफोन को चेकआउट कर सकते हैं। तो गाइस ये थे आपके बेस्ट फाइव जी स्मार्टफोन जो कि पंद्रह हज़ार रुपये के अंदर आते हैं। सो गाइस अब बात करते हैं कि किसी यूजर को कौन सा स्मार्टफोन बाई करना चाहिए। काफ़ी ज़्यादा कमेंट आते हैं कि आप पांचों स्मार्टफोन में से आप कौन सा स्मार्टफोन बाई करते हैं। तो भाई मैं अपना पर्सनल ओपिनियन दूँ तो मैं Samsung Galaxy F twenty three को बाई करता, जो कि काफ़ी डिसेंट स्मार्टफोन है, क्योंकि यहाँ पर आपको वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ का स्मूथ डिस्प्ले है एंड इसके अलावा प्रोसेसर काफ़ी डिसेंट है, कैमरा डिसेंट मिल जाता है। तो भाई मैं इसी स्मार्टफोन को बाई करता। तो आप बताना आपको कमेंट में कि आपको कौन सा स्मार्टफोन अच्छा लगा। तो चलिए वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं।